कुछ लोग तो ऐसे लेट कर पानी पीते हैं चलकर पानी पीना एक बहुत बड़ी मूरकता है बहुत सारे लोग हाई कितनी गर्मी है हाई कितनी गर्मी है कहकर चेडल पानी पी जाते हैं अगर आप ठंडा पानी पीते है तो इस पानी को आपका शरीर आफजॉर्ब नहीं करेगा ऐसा पानी पीना व्यर्थ है कुछ लोग तो बोतल को मुझ लगाने के बाद छोड़ते ही नहीं है यह बहुत गलत आदत है कुछ लोग एक्सोसाइज करके तुरंत पानी पी लेते है यह भी बहुत बड़ी गलती है यहां तक कि कुछ लोग गलत बरतन का इस्तेवाल भी करते हैं फ्लास्टिक इस दुनिया का सबसे गंदा बरतन है कुछ लोगों को यह बहुत बड़ी गलत फहमी है कि हर पांच मिनट में पानी पीना है अगर किसी ने उन्हें कह दिया कि हर पांच मिनट में पानी पीना है तो वह व्यक्ति हर पांच मिनट में पानी पीना शुरू कर देता है पता ही नहीं है कि कितने समय के बाद पानी पीना है इसके पीछे साइंस क्या है डिटेल में आगे बताऊंगा कुछ लोग तो पेशाब करके आते हैं पेशाब करने के खाना खाने के बाद तो पानी नहीं पीना है लेकिन क्या मैं फरूट खाने के बाद पानी पी सकता हूं यह भी बहुत बड़ी मूरकता है अड़े होकर पानी पीना सबसे बड़ी गलती कुछ लोग तो एक ही सास में घूट-घूट करके पानी पी जाते हैं यह बहुत बड़ जब भी आप पेशाब करते हैं तो पेशाब का कलर देखें अगर आपके पेशाब का कलर ज्यादा पीला है तो आपको पानी की सक्त आउशकता है अगर आपके पेशाब का रंग साफ है पानी के जैसा दिखता है तो आप बिल्कुल सही पानी पी रहे हैं तो अब जानते हैं पानी पीने का सही तरीका क्या है। कब पानी पीना चाहिए, कितना पानी पीना चाहिए और कैसे पानी पीना चाहिए। कैसे की अगर मैं बात करूँ तो प्लास्टिक आप बिलकुल उपियोग ना करे। दोस्तो इस दुनिया का जो सबसे अच्छा बरतन ह वो है तामबा तो तामबे का आप परियोग जरूर करे रात को पानी तामबे के किसी भी बरतन में रखकर छोड़ दे सुबह उठकर उस पानी का सेवन जरूर करे उससे आपको कब्ज की समस्या नहीं होगी 21 दिन का फार्मूला आपको बताना चाहता हूं यह 21 दिन का अपना लिया 21 दिन का फार्मूला अपनाने के बाद इस चीज की आपको हैबिट हो जाती है तो आप 48 रोगों से मुक्त हो सकते हैं जैसे किडिनी के लीवर के हार्ट के रोग आपको नहीं होंगे अगर आप आफिस में या फिर स्कूल या फिर कहीं बाहर जाते हैं तो प्ल तील की बोतल का इस्तमाल भी कर सकते हैं बहुत सारे लोग चिल्ड पानी पीना पसंद करते हैं मेरी मानों तो 21 दिन हलका गुनगुना पानी और अगर मटके का पानी मिल जाए तो बहुत ही बढ़िया 21 दिन के रूल में आप हमेशा ध्यान रखे आपको बैट कर ही पानी प जाएगी उससे होगा क्या उससे आपका डाइजेस्टिव सिस्टम स्ट्रॉंग होगा अगर आप इस तरीके से पानी पीते हैं तो आपको क्या-क्या समस्या नहीं होगी मोटे-मोटे तोर पर मैं बता देता हूं इससे आपको जॉइंड पेन, माइग्रेन, गवराट की समस समस्या, पेट की जितनी भी समस्या है, कब जो ना, गैस या पाचन तंदर की जितनी भी समस्या है, ऐसी डिटी रहती है, मोटापे की समस्या आपकी हल होगी, किडिनी की सबसे ज्यादा समस्या ऐसे पानी पीने से सॉल हो जाती है, अगर आप ऐसे पानी पीएंगे, आपने जो भी खाना खाया है उसके सभी पोशक तत्व आपका शरीर ले पाएगा नहीं तो वह सारे पोशक तत्व वेश्ट चले जाएंगे अब बात करते हैं आपको कब कब और कितना पानी पीना चाहिए आपको खाना खाने के कम से कम 40 मिनट पहले पानी लेना चाहिए तो वह सबसे बेस्ट होता है और खाना खाने के कम से कम 40 मिनट बाद ही पानी लेना चाहिए वो भी सबसे बेस्ट होता है तो ये तो हुआ दोस्तों खाना खाने का रूल जैसा कि मैंने पहले बताया कि तांबे के बरतन से ही पानी पीए खाना खाने के बाद जो आप पानी पीएंगे कम से कम आप आदा लीटर ही पानी पीए आप महिला हो या फिर आप पुरुश हो या फिर बच्चों को भी इस आदत को डाले कि आपने इतना सुबह पानी पीना ही है कोई भी चीज खाते समय आप पानी का सेवन बिलकुल ना करे अगर आपको पानी की जरूरत पड़ती है तो आप एक या दो गूत पानी का इस्तेमाल कर सकते है जिससे कि आपका सूखा हुआ गला गीला हो जाए अब बात आती है दोस्तों हमें पूरे दिन में कितना पानी पीना चाहिए जो पुरुष है वो पूरे दिन में 3-4 लिटर पानी पी सकते है जो की एवरेज गिलास 10-12 गिलास बनते है जो महिलाए है वो पूरे दिन में 2-3 लिटर पानी पी सकते है जो लोग वजन का काम करते ह या फिर exercise करते हैं या फिर कुछ हो रहे भी काम करते हैं तो वह है व्यक्ति सामानिय से एक लिटर ज्यादा पानी पीए आप पुछेंगे दोस्तो पानी को मैं इतना महत्व क्यों दे रहा हूँ क्योंकि दोस्तो हमारी बोड़ी में सिर से लेकर पाओ तक 70% पानी की मात्रा होती है जब तक आप सही तरीके से पानी नहीं पीएंगे तो आप स्वस्त नहीं रह सकते आपको कोई ना कोई प्रॉब्लम रहेगी दोस्तो आईरुवेट के हिसाब से इलाज से परेज लाग मुना अच्छा होता है तो यह 21 दिन का फार्मूला आप जरूर अपनाए वीडियो आपको कैसे लगी कमेंट बॉक्स पर कमेंट करके आप जरूर बताए अगर आप मुझसे बात करना चाते हो तो इंस्टागराम पर आप मुझे मैसिज कर सकते हो या फिर आप फेस्बुक इस्तमाल कर रहे हैं तो फेस्बुक पर आप मुझे मैसिज कर सकते हो दोस्तों Instagram और Facebook पर भी आपके लिए बहुती अच्छे अच्छे टिप्स लेकर आता रहता हूँ मैं, इसे आप follow जरूर कीजिएगा, आशा करता हूँ दोस्तों दी गई जानकारी आपके लिए बहुती उपयोगी होगी, मिलते हैं अगली वीडियो के साथ आपका दिन शुब कर दो कर दो